Welcome to Pariksha Institute, it's me Purushottam Kumar. दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ यूपी बोर्ड एग्जामिनेशन 2023 के लिए class 12th के अग्रवाल अनसॉल्वड सेट नंबर 5, इसको मैं रिपीट करवाने वाला हूँ। आपकी क्लासेस जो पोस्टपोन हुई हैं उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ, क्योंकि मेरा स्वास्थ्य सही नहीं था, इस वजह से क्लासेस आपकी नहीं हो पाई। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। तो अगर आप हमारे channel पर नए हैं तो हमारे channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, और channel को क्या करना है, आपको सब्सक्राइब करने के साथ साथ आपको वीडियो को भी शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ, जिससे कि उनकी भी हेल्प हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को अपने। तो आज का हमारा जो क्वेश्चन है, choose the correct option to answer the following expression. आपको सही ऑप्शन का चुनाव करना है इसमें से। तो आज का हमारा क्वेश्चन रहेगा, one who dead for one's country, ऐसा व्यक्ति जो अपने देश के लिए अपने आप को न्यौछावर कर दे, अपने आप उसकी मृत्यु हो जाए, अपने देश के लिए जो जान अपनी दे दे, तो उसको हम कहते हैं मैटर मतलब शहीद। पैट्रियट मतलब होता है देशभक्त, ट्रेटर मतलब होता है गद्दार, इगोइस्ट मतलब होता है अहवादी। तो यहाँ पर option number 1 is the right answer, martyr. A selfish person who always think of himself, उस व्यक्ति को क्या कहेंगे जो स्वार्थी हो, अपने बारे में ही हमेशा सोचता हो। इगोइस्ट अहंवादी, इगोटिस्ट अहंकारी, और बिनोलेंट मतलब परोपकारी, अल्ट्रुइस्ट मतलब परोपकार के सिद्ध-, सिद्धांत का। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जो होगा वो आपका राइट हो जाएगा। Choose the right meaning of the following idiomatic phrase, यहाँ पर राइट मीनिंग आपको चूज करना है। तो चलिए देखते हैं। वील एंड वू मतलब शुभ अशुभ, दुख और सुख इसको हम कह सकते हैं दूसरे शब्दों में। तो इसका हो जाएगा जॉय एंड सारो, आपका option number 1 is the right answer. True and false ये आपका नहीं होगा। सेक-, सेकेंड थर्ड है आपका secret and open, rise and rise and fail. फिर है और करके अ बोन ऑफ कंटेंशन अर्थात झगड़े की जड़ जिसको हम कह सकते हैं। तो यहाँ पर इसका ऑप्शन जो दिए गए हैं अ कॉज ऑफ डिस्प्यूट, ये इसका राइट आंसर होगा, मतलब झगड़े की जड़ कह सकते हैं। अ मैटर ऑफ कंसर्न चिंता का विषय। A king of born disease यहाँ पर हो जाएगा राजा की बीमारी का कारण। अब इसमें है अ मिजरेबल लाइफ दुखी जीवन। The synonym in the following word, abandon का यहाँ पर सिनोनिम्स आपको बताना है, यानी कि पर्यायवाची शब्द। गिव अप होता है अबेंडन का मतलब पर्यायवाची शब्द। रिसीव मतलब प्राप्त करना, एडमिट मतलब स्वीकार करना, अडॉप्ट मतलब होता है अपनाना।
उसके बाद में आपका आ जाएगा ऑप्शन नेक्स्ट पैराडाइज। पैराडाइज का मतलब होता है स्वर्ग। इसका ऑप्शन जो होगा वो हो जाएगा हीवन। हेल मतलब नर्क, मिथ मतलब होता है खुशी, फॉल मतलब गिरना। If was you I would punish him, अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो मैं उसको सजा देता। Which word in this sentence is an error, तो इसमें आपको गलती फाइंड करनी है। गलती किस पार्ट में है? इफ़ वाज नहीं होता है, यहाँ पर वर्ब का यूज़ किया जाता है। अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला आपको देखिए, if subject plus verb plus noun या प्रोनाउन हो सकता है, फिर सब्जेक्ट और वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट आपका यूज़ होता है। तो वॉज वाले पार्ट्स में इसमें गलती है, सेकंड नंबर ऑप्शन आपका राइट होगा। नेक्स्ट है the antonym of the following word is regular. Regular का मतलब होता है नियमित, इसका आपको विलोम शब्द बताना है। पंक्चुअल मतलब समयनिष्ठ, इरेगुलर आपका अनियमित हो जाएगा। इसमें केयरफुल मतलब सावधान, डल मतलब सुस्त। रिवॉर्ड का मतलब होता है इनाम, इसका आपको विलोम बताना है। रिवॉर्ड मतलब हो जाएगा पनिशमेंट, प्राइस मतलब इनाम, गिफ्ट मतलब उपहार, हेल मतलब नरक। तो थर्ड आपका ऑप्शन राइट होगा। Change any one of the following sentence into indirect speech. Direct narration change करना है। Madam said mother you have tried much, please take rest now. तो यहाँ पर हो जाएगा madam told mother that she had tried much, she should take rest then. ये आपका सेंटेंस बन जाएगा इनडायरेक्ट में, क्योंकि यहाँ पर आपका सेंटेंस था सिंपल, तो इसलिए टोल्ड सेड में चेंज किया गया है। मदर को इधर लेकर आओ, कॉमा जो लगा था उसके बाद में डेट, यू को मदर से चेंज करेंगे सी हो जाएगा, और हैव का हैड ट्राइड मच। और यहाँ पर जो देखिए सेंटेंस जो था सलाह के रूप में था, तो जब भी सलाह के रूप में सेंटेंस हो तो वहाँ पर प्लीज़ को रिमूव कर दिया जाता है और उसकी जगह पर सी शुड का यूज़ कर लिया जाता है। सी शुड हो, अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट आपको सब्जेक्ट लगा लेना है और शुड लगा लेना है, टेक रेस्ट नाउ का देन. अगला है alas I am undone said Kamla in sad tone. इसको आपको बनाना है कमला एक्सक्लेम्ड विद शारो। तो यहाँ पर अलास जब भी आएगा तो आपको शारो लगाना है एक्सक्लेम्ड के साथ में, दैट लगाना है, फिर बाद में सी आई को कमला से चेंज करेंगे, सी हो जाएगा और एम का वाज हो जाएगा, फिर अनडन हो जाएगा। Combine any one of the following sentence as directed. तो कंबाइन करना है, where have you put my book please tell me. Complex इसका बनाना है, कम्प्लेक्स इसका हो जाएगा tell me where you have put my book.
I saw a man, he was lying by the road side, he was dead. Simple sentences का बनाना है। I saw a dead man and lying by the road side. Transform any one of the following sentence as direct. Transformation से ही आपका he completed the work on the time. Negative बनाना है इसका। He did not incomplete the work on the time. What a lazy boy you are, तो इसका असर्टिव बनाना है। You are a very lazy boy. Correct any one of the following sentence. यहाँ पर करेक्ट करना है सेंटेंस को। Father has divided his property among his two son. तो जब भी टू की बात होती है तो यहाँ पर अमंग नहीं बिटवीन का यूज़ किया जाता है, तो यहाँ पर आ जाएगा बिटवीन अमंग के प्लेस पर। तो यह सेंटेंस हो जाएगा father has divided his property between his two son. She has no cloth to wear. इसमें क्या होगा? She does not have any cloth to wear. If you had work hard you would pass. If you had work hard you would have pass. यहाँ पर वुड पास नहीं होगा, वुड हैव पास्ड हो जाएगा। The patient dead before the doctor had come. The patient had dead before the doctor came हो जाएगा, कम नहीं होता है, ठीक है। Use any one of the following pair of words in your own sentence to make the different in their meaning clear. तो यहाँ पर आपको मीनिंग क्लियर मैं कर दे रहा हूँ, सेंटेंस आपको खुद से बना लेने हैं। वेट, रुको, W A I T wait, W E I G S T weight मतलब भार, एसेंट मतलब होता है A S C E N T मतलब आरोहण, A double S E N T assent मतलब होता है सहमति। Translate the following into English. अब आपको स्टोरी मिलेगी। प्रत्येक व्यक्ति गुरु नानक के नाम से अच्छी तरह परिचित है। बचपन में पढ़ने लिखने तथा खेलने में उनकी रुचि नहीं थी। एक दिन उनके पिता ने उन्हें दस रुपये दिए और बाजार से कुछ आवश्यक चीज़ें लाने के लिए कहा। बाजार जाते समय मार्ग में उन्हें कुछ साधु मिले जो बहुत भूखे थे। उन्होंने सारे पैसे साधुओं को भोजन खिलाने पर खर्च कर दिए। बिना कोई वस्तु खरीदे घर पर वापस आ गए। जब उनके पिता को इसके बारे में पता चला तो उन्होंने गुरु नानक से कुछ भी नहीं कहा, किंतु उन्होंने विचार किया भविष्य में उनका पुत्र ऐसा महान बनेगा जिसका सम्मान सब करेंगे। Everyone is well acquainted with the name of Guru Nanak. As a child, he was not interested in reading, writing and playing. One day his father gave him ten, uh, 10 rupees and asked him to bring some necessary thing from the market. On his way to market, he met some sadhus who were very hungry. He spent all the money on feeding the sadhus and returned home without buying anything. When his father came to know about his, he did this, he did not say anything to Guru Nanak, but he thought that in future, in future his son would become such a great that everyone would be respect him.
Thanks for watching this video. ऐसी हमारी वीडियो देखने के लिए हमारे channel को सब्सक्राइब करना मत भूलें और हमारे इससे पहले की जो वीडियो अपलोड हो चुकी हैं उनको देखने के लिए हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट आपको दी गई है, वहाँ से जाकर सारी वीडियो हमारी देख सकते हैं। Thanks for watching this video.